How to choose SIP amount. आपके पास तमाम जिम्मेदारियां हैं, तमाम स्कीम्स अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर, आपके पास एक सेविंग्स अमाउंट है और आपके अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स भी हैं। अब मन में ये सवाल आता है कि मैं अपनी एसआईपी का अमाउंट कितना करूं, कितनी स्कीम्स में डालूं, इसके ऊपर एक वीडियो मैंने बनाई हुई, लेकिन कितना अमाउंट डालूं अब एक एसआईपी में, ये कैसे डिसाइड करें? भाई हज़ार रुपये की एसआईपी करें, दो हज़ार की करें, पंद्रह हज़ार की करें, करें तो क्या करें? इस वीडियो में ये सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे, सो अंत तक बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं हूं Viplav Majumdar, founder of Planyourworld.com। हमारा सिंपल सा मानना यह है कि आप ही अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र हो सकते हैं और अगर ये सवाल आपके मन में है कि एसआईपी कैसे चुने तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और अगर जवाब ना मिले तो इसका एक ही कारण होगा कि हमारी पूरी financial planning हमने नहीं की है और इसीलिए अलग-अलग टुकड़ों में वीडियोस को अगर देखेंगे तो सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ऐसे सवाल इस वीडियो में उठेंगे। तो हमारे लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन दोनों ही आप डिस्क्रिप्शन लिंक से ले सकते हैं। ट्यूसडे से थर्सडे हमारे सेशंस होते हैं लाइव साढ़े सात बजे शाम को, सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये से आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। और अगर आपके पास समय कम है तो आप रिकॉर्डेड सेशन को आप देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। सबसे पहला सवाल आपके लिए कि आप अगर एसआईपी की बात कर रहे हैं तो इसको किस तरह से डिसाइड करें। फर्स्ट पॉइंट डिसाइड करने का क्या आता है, दो तरीके से हम इसको कर सकते हैं। एक डिसीजन होता है हमारा एसेट एलोकेशन के बेसिस पे। जब मैं एसेट एलोकेशन की बात करता हूं तो ये उनके लिए काम आता है जिनके पास में काफ़ी सारी वेल्थ है, जिनके देखिए दो तीन तरह के प्राणी इंसान, तीन तरह के फैमिलीज हैं। एक फैमिली, दूसरी टाइप एंड तीसरी टाइप। ये इनके जीवन में जितने भी मुख्य काम हैं, आपको बच्चों को सेटल करना है, होम लोन वापस करना है, आपको अपने जीवन में रिटायरमेंट के पैसे चाहिए, वेल्थ बनानी है, ये सब इनके हो जाएंगे। इसके अलावा से इनके पास सरप्लस है, बच्चे के एजुकेशन के लिए जो पैसा देना है वो सब हो गया, लेकिन सरप्लस पैसा है तो ये बोलते हैं मेरे पास आई नीड अ पोर्टफोलियो, मैं कितना पैसा कहाँ पे लगाऊं। ठीक। दूसरे वो लोग हैं जिनके पास जितनी जिम्मेदारियां हैं उतनी जिम्मेदारियां पूरा करने के लिए उतने ही पैसे हैं जितने होने चाहिए। So they don't enjoy portfolio. वो क्या करते हैं कि किस नीड को कैसे पूरा करें। तीसरे वो लोग हैं जिनके पास पैसे पूरे नहीं हैं। अब एसेट एलोकेशन की स्ट्रेटजी देखने से पहले आपसे अगर एक सवाल पूछा जाए कि आप अपने पैसे पे रिटर्न ज़्यादा चाहते हैं या पहले आप ये चेक करोगे कि आपकी प्रोफाइल दूसरे या तीसरे पे है या पहले पे। So by default middle class comes in second and third only. अब सवाल ये उठता है कि जब मुझे बच्चे के लिए करना है इन्वेस्टमेंट, मुझे रिटायरमेंट के लिए करना है, तो it should be goal based.
लेकिन अगर आपका सवाल यह है, आप एक नंबर पे फॉल करते हैं, आप लकी हैं, आपके पास पैसे ज़्यादा हैं, then simply we should follow asset allocation. Asset allocation क्या कहता है? आपके पास तमाम अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स हैं, ठीक। इन इन्वेस्टमेंट्स को आपने किया अपने हिसाब से, आपने एफडी ले ली, इंश्योरेंस ले लिया, mutual fund ले लिया, शेयर्स ले लिया, प्लॉट ले लिया। सो आपने अलग-अलग तरह के इन्वेस्टमेंट किए, बट अंत में, साल के अंत में आपके पास रिटर्न कितना आया टैक्स देने के बाद, ठीक। सो इसके लिए मैं आपको एक एक्सेल पे लेके चलता हूं, जो कि हमारी बनाई हुई एक्सेल है। We don't show you calculators from websites because 99% वेबसाइटों पे गलत कैलकुलेटर्स हैं। सो, इसको हम इस तरीके से देख लें। सो, ये वाली कैलकुलेटर भी आएगी आपके सामने, this is total return calculator. ये काम कैसे करता है? ये एफडी है, MF equity, equity, PF, PPF, जो भी आपको लेना है आप सब ले लीजिए। अब आप ये यहाँ पे एक अमाउंट फिल कर दिया हमने, तो हमने यहाँ मान लिया कि 15 लाख रुपए इन्होंने एफडी किया है, एमएफ इक्विटी में 5 लाख रुपए डालें, इक्विटी में 4 लाख रुपए डालें, सेविंग्स अकाउंट में अगेन 5 लाख रुपए और घर में इन्होंने 70 लाख रुपए डाले। तो अब यहाँ पे दो तीन बातें ध्यान देने वाली। पहला, घर को हम इन्वेस्टमेंट नहीं मानते, सो हमने रिटर्न जीरो लिया है। सेकंड, यहाँ पे ये वेट है कि पूरी हैसियत का कितना पैसा कहाँ लगा हुआ है, ये आपके सामने आ गया। देन हमने रिटर्न ले लिया आज की डेट में 7%। पोस्ट टैक्स रिटर्न क्या आएगा? सो टैक्स स्लैब अगर 30% है, पोस्ट टैक्स रिटर्न 4.9, इन्फ्लेशन से कम हो गया। Then M F equity 10% देना पड़ेगा, इक्विटी 10%, सेविंग्स अकाउंट में हमने 30% लिया। अब अगर आप देखें तो नेट ग्रोथ जो है इनकी टोटल में घर हटा के 29 लाख रुपए पे 1,74,000 रुपए साल। अब इसको अगर आप देखिए इन्फ्लेशन के साथ में, सो रिटर्न इज नेगेटिव. तो अब क्या है कि अगर आपका सरप्लस पैसा है तो आपने यहाँ पे चेंजेस कर लिए और आपको दिख गया रिस्क के हिसाब से। भाई ऐसा थोड़ी है कि आप पूरा पैसा 100% इक्विटी में डाल दिए। कुछ स्ट्रैटेजी हो सकती है कि आपका टैक्स कम कर लिया जाए। सो मिक्स एंड मैच करके आप अपने ओवरऑल रिटर्न को बढ़ा सकते हैं, एस आई पी ऐसे डिसाइड हो सकती है। बट आपका सवाल है कि एस आई पी कितने की हम करें। सो एस आई पी का मतलब है लमसम पैसा शायद हमारे पास कम है, इसलिए ये सवाल उठा। अगर पैसा कम है तो हम लोग चलते हैं दूसरे कैलकुलेटर पे, that is goal based. So goal based की अगर मैं बात करूं तो इसका जवाब इंस्टेंटली कैसे निकलेगा? ये बच्चों की एजुकेशन, जितने भी गोल्स आपकी लाइफ में है वो सारे गोल्स आपने ले लिए। सो आप गोल्स सबसे पहले लीजिए। याद रखिएगा, चाहे किसी भी mutual fund कंपनी का वेबसाइट हो, उसका अगर कैलकुलेटर देखें तो 99% कैलकुलेटर्स गलत हैं। सो प्लानिंग करेंगे तो गलत प्लान आएगा।
Value in today's term आपके सामने है। फिर इन्फ्लेशन रेट, अलग अलग चीज़ पे अलग अलग इन्फ्लेशन, ईयर्स टू गोल कितना। भाई आप एसआईपी इसलिए थोड़ी करते हैं आपको रिटर्न बढ़ जाए खाली, आपको कोई गोल है उस गोल को पूरा करना है। जब गोल को पूरा करना है तो प्रॉपरली कर लीजिए, क्योंकि लास्ट में अकाउंट में जो पैसे आएंगे उसी से चेक लिखेंगे आप, चाहे बच्चे के एजुकेशन की है, चाहे कार की है, चाहे होम लोन प्रीपेमेंट हो, चाहे आपके रिटायरमेंट के पैसे हो। सो यहाँ पे आ गया value required with inflation, then आपने रिटर्न लिया। सो रिटर्न को आप 12%, अगर 5 साल से ऊपर है तो 12% ले लीजिए, 5 साल से नीचे है तो आप 12% एसआईपी पे ले सकते हैं। 5 साल से नीचे का टेन्योर है, you can not use SIP. 5 साल से नीचे के टेन्योर में रिस्क बहुत बढ़ जाता है। 7-7 साल में इक्विटी ने नेगेटिव परफॉर्मेंस दिया है। सो इसको मनी मेकिंग मशीन मत मान लीजिए, प्रॉपरली उसको इन्वेस्ट करिए। देन ये आपको दिखाता है कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट कितना आएगा, एसआईपी इन्वेस्टमेंट आपका कितने का आएगा। यहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं कि आपका एसआईपी कितने अमाउंट की हो। Then if you want you can distribute it in 5 different investments. लेकिन क्या इससे भी पूरा होगा? आपको अगर इस वीडियो में थोड़ा सा भी लगा हो कि इन चीज़ों को आपको जानना चाहिए तो आपको खुद ही पढ़ना पड़ेगा। Most of the financial advisors don't know these. So आपको खुद ही इनिशिएटिव लेना है। जब आप सेविंग कर रहे हो, मात्र 4-5 घंटे में अगर आप 5-10 साल में जो आपने नुकसान किए हैं वो नुकसान पूरे कर लोगे आप। बिकॉज सेविंग से पहले पढ़ाई करने की ज़रूरत है। जब आप सेव कर रहे हो, बिकॉज इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको पढ़ने की ज़रूरत है और हमें कभी पढ़ाया नहीं गया। So you need to learn कि आपकी जितनी भी इन्वेस्टमेंट्स हैं आप कैसे मैनेज करोगे उसको। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, if you want to learn you should.